हेला दोस्तों, वेलकम टू आवर चानल सुवम टू एक्स्प्लोर, आज हम एक्स्प्लोर करेंगे पुने का फैमोस लाल महल, तो लेट्स एक्स्प्लोर स्टार्ट 1630 में सिवा जी के पिता साहा जी ने अपनी पत्नी जीजावाई और बेटे के लिए लाल महल किस्तापना की थी सिवा जी यहां कोई बर्ष से तक रहे जबकि उन्होंने अपने पहले किले पर कबजा नहीं कर लिया था बर्तमान लाल महल मुल्क का पुन्न निमान है और पुने सहर के केंद्र मिस्तीत है लाल महल सिवा जी और साइस्ता खान के बीच मुट भेट के लिए भी प्रसिद है जहां सिवा जी ने साइस्ता खान की उगलिया कार दी थी जब वो लाल महल की खिडकी से भागने के कोशिश कर रहा था यहां पुने में डेरा डाले बिसाल और मजबुत मुगल सेना पर एक गुप्त गुरीला हमले का हिस्सा था जिसमें साइस्ता ने सिवा जी के बचपन के घर पर कबज़ा कर लिया था बैतर संख्या और बैतर ससस्त्र और पसी सोनिके के बापचूत हार की बदनामी की सजा के रूप में साइस्ता को मुगल समरा डोरों का जेव द्वारा बंगाल में स्तानस दरित कर दिया गया था मुल लाल माल का डिर्मान हाली तबाह हुए पुने सहर का फिर से जिवन करने के विचार से किया गया था जब सहाजी राजे ने सिवा जी और उनकी मा माद जीजा भाई के साथ सहर में प्रवेश किया था युवा सिवा जी यहीं बड़े और बड़े भी हुए थे 16-45 में तोरना किले पर कब्जा कनने के लाल महल में रहे शीवा जी उनकी पत्नी साई भाई के साथ बिवाव 16-46 मही को लाल महल में किया था 17-20 सताबदी के अंत में लाल महल को कुछ लोगों ने बरबात कर दिया था और अंत सहर पर 29 महमलों के परिणाम सरुप इसे जम्मी दोज कर दिया गया था तो ऐसे कहा जाता है कि सनिवार बड़ा के निर्मान के दोरान लाल महल की कुछ मिटी और पत्थर का उपियक सोबाग के लिए किया गया था तो 1734 और 35 में लाल महल की भूमी पर कुछ घर बना गये और रोना जी सिंदे और राम चंद्र जी के उपियक के दिये गये थे पेशवाव के कारियाड के अभिलेखा में उल्लेखे की लाल महल का उपियक्स चीमा जी अप्पा के पुत्र सदा सीवराज भाओ के खागे समार के दोरान ब्रामून के लिए दावत की वेवस्ता करने के लिए किया गया था लाल मल का सटिक मूलस्तान अग्या थे और हाला कि ये सनिवार बडाकिस्तान के बहुत करीब माना जाता था जो माटे तरपर वही हैं जहां बरतमान पुन्न निमान का खड़ा हुआ है कुट कर दोर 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 समार के लिए। बर्तमान लाल महल का पुननिमाल पुने नगर निगम दरक किया गया था 1984 में शुरूआ और 1988 में इसका कम्प्रिट हुआ था तो बर्तमान लाल महल के एक स्मारक है जिसमें सिवाजी के जीवन की महरत्वपुन घठना उपर आधारित बड़े आकार के तेल चित्रों का संग्र है जो जीजा भाई की एक मुर्ती और एक नकनासी जिसमें सिवा जी को जीजा भाई के साथ सोने के हल का उपयोग करते हुए दिखाया गया था जो रायगड का एक फाईवर मॉडल भी है घुडबसर और महारस्ट का एक बिसाल मानचित्र जो सिवा जी के कीलो का दर्साता है लोको प्रियो जीजा माता गार्डन अब बच्चों के लिए एक मनरंजन पार्क जैसा है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब आवर चानल ठिंक्यू बाइबाइब आपको जैए महाराष्ट जैए सिवाजी महाराज की जै